अभी हमने रिसेंटली काफी सारे टैबलेट्स का रिव्यू किया है, जैसे xiaomi पैड किया है, वन प्लस पैड किया है, realme pad 2 किया है, और सारे tablet की वीडियोस पे क्या प्यारा रिस्पांस दे रहे हो तुम। और जितने भी tablet हमने रिव्यू किए हैं ना, सारे 11 inches, 11.5 inches वाले हैं, लेकिन उसमें से कोई भी 12 inches या उससे ऊपर वाले नहीं था। तो मैंने सर्च किया ऑनलाइन, तो मेरे को lenovo का Tab P12 मिला और ये tablet अंडर 30,000 आता है विद 12.7 inches की 3K display के साथ। बाकी और बहुत सारी अच्छाई और कुछ बुराइयों के साथ भी आता है, सारी इस वीडियो में कवर करेंगे। बाकी हमने इसका पुराने वाला भाई भी रिव्यू कर रखा है, Lenovo P11 Pro, लेकिन वो पुराना हो गया, 12 नेक्स्ट मॉडल। तो भाई यहाँ पे हमारे को कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाएगा, यहाँ पे बड़ा बड़ा tablet बना हुआ है और अंदर से tablet हमारे को मिलेगा नहीं क्योंकि हमने निकाल लिया। एंड यहाँ पे हमारे को 20 वॉट का चार्जर मिल जाएगा, एक type A to type C cable मिल जाएगी, उसके अलावा एक इजेक्टर पिन हमारे को यहाँ पे मिल जाती है और थोड़ी बहुत पुस्तकें। और ये छोटा सा डब्बा आप नोटिस कर रहे होंगे, ये इसका स्टाइलस पेन है, ये फोर थाउजेंड रुपीज का अलग से आपको मिलेगा, ये इसके साथ नहीं आएगा। और डब्बे के अंदर कुछ नहीं, एक स्टाइलस मिलेगा जो हमने निकाल लिया। उसके अलावा इसकी एक्स्ट्रा टिप वगैरह मिल जाएगी फॉर एक्स्ट्रा कलाकारी और थोड़ी बहुत पुस्तकें। और भाई यहाँ पे कुछ इतना बड़ा tablet हमारे को मिल जाता है, 12 inches. आप देख रहे हो इस tablet का साइज, यहाँ पे tablet हो गया और इसके बगल में एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा आप देख लो, इससे अंदाजा लगा सकते हो कितना बड़ा tablet है। ये आता भी स्पेशल ऑडियंस के लिए जिनको बड़ा बड़ा पसंद है, एकदम बड़ी स्क्रीन, बड़ा मामला, एकदम बड़ी पढ़ाई लिखाई।
समझ रहे हो?
यहाँ पे टॉप पे हमारे को दो नॉइस कैंसिलिंग माइक्रोफोन मिल जाएंगे, इधर वॉल्यूम रॉकर बटन हमारे को मिल जाएगा, एक यहाँ पे लॉक अनलॉक का बटन मिल जाएगा और ये हमारा फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। एंड इसकी स्पीड हमारे को अच्छी खासी फास्ट मिल जाती है, एकदम टच करते हमारा tablet अनलॉक हो जाता है। और इस तरफ हमारे को दो स्पीकर्स मिल जाएंगे और एक यहाँ पे हमारे को ट्रे मिल जाएगी जिसके अंदर आप माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट लगा सकते हो, कोई सिम का सपोर्ट नहीं है इसके अंदर, मतलब बेसिकली वाईफाई वाला tablet है। और हाँ, वन टीबी तक का माइक्रो एसडी कार्ड ये सपोर्ट करता है। और बाकी दूसरी तरफ भी हमारे को दो स्पीकर मिल जाएंगे एंड यहाँ पे एक टाइप सी पोर्ट मिल जाएगा। और नीचे की तरफ हमारे को पोगो पिन मिल जाएगी यहाँ पे अटैचमेंट लगाने के लिए कीबोर्ड वाली। वैसे पहले मैं सोच भी रहा था इसकी कीबोर्ड की अटैचमेंट साथ में मंगाने की स्टाइलस के साथ, बट वो मेरे को ऑनलाइन की मिली नहीं। और पीछे से हमारे को tablet कुछ ऐसा मिल जाएगा, यहाँ पे छोटा सा आइकन टाइप बना हुआ ना, यहाँ पे आप स्टाइलस ऐसे रखोगे, यहाँ पे स्टाइलस आपकी चिपक जाती है, जो मेरे को बढ़िया लगा। ये हमारा कैमरा मॉड्यूल होगा, सिंगल कैमरा, यहाँ पे फ्लैश मिल जाएगी। एंड इस tablet की जो बैक है और ये जो साइड का फ्रेम है पूरा हमारे को मेटल का मिलता है। और यहाँ पे डुअल टोन है, एक थोड़ी ग्लॉसी सी है और एक यहाँ थोड़ी मैट टाइप की है, है पूरा मेटल ही वैसे। और इस tablet का वेट हमारे को 610 ग्राम्स के आसपास मिल जाता है। 12.7 inches का होते हुए भी 600 ग्राम्स के आसपास वेट होना भाई काफी अच्छी चीज है। और अगर tablet की थिकनेस देखोगे ना आप, काफी स्लिम सा tablet है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा है और उससे भी काफी पतला tablet है, ये पतला भी है और बड़ा भी है tablet.
मैं तो कुछ और ही समझ रहा था।
और इस tablet के हमारे को दो वेरिएंट्स मिलते हैं, एक वन ट्वेंटी एट जीबी है जो 27,500 के आसपास है और एक टू फिफ्टी सिक्स जीबी है जो 29,500 के आसपास है। 2000 का फर्क मिलेगा आपको स्टोरेज के अंदर। अब बात कर लेते हैं मेन मसाले की, जो इसकी Display. यहाँ पे हमारे को इस tablet में 12.7 inches की थ्री के मैसिव Display मिलती है जिसका रेजोल्यूशन 2944 बाई 1840 है। और ये हमारी ग्लॉसी Display है तो चलाते हुए थोड़े बहुत फिंगरप्रिंट्स वगैरह आ जाएंगे, लेकिन कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, साफ करोगे तो आराम से साफ भी हो जाते हैं। और इस Display का जो एस्पेक्ट रेशियो है हमारे को सिक्सटीन रेशियो टेन वाला मिल जाता है। कलर गैमेट के मामले में 96% D C I P three के साथ ये Display आती है, तो बढ़िया कलर्स वगैरह हमारे को यहाँ पे मिल जाते हैं। आपको Multimedia वगैरह देखना हो, मूवीज वगैरह आप देखते हो तो कलर्स वगैरह बढ़िया मिलेंगे। कोई कलर एक्यूरेसी वाला टास्क करना हो, फॉर एग्जांपल कोई फोटो एडिटिंग वगैरह इस tablet पे करते हो या कोई छोटी मोटी वीडियो के अंदर कलर ग्रेडिंग वगैरह करनी हो। लेकिन एक चीज में थोड़ा सा डिसअपॉइंट करता है, वो है इसकी ब्राइटनेस। 400 निट्स की ब्राइटनेस के साथ आता है। मेरे को उम्मीद थी 500 या 500 प्लस निट्स की ब्राइटनेस होती, एटलीस्ट 550 होती, जो कि इतने बड़े tablet में कम सी लगती है। 100% ब्राइटनेस जैसे हम करते हैं तो इंडोर चलाने में कोई दिक्कत नहीं है, इंडोर में बढ़िया मजा आता है कंटेंट वगैरह देखना हो। लेकिन जैसे थोड़े ब्राइट एनवायरनमेंट में यूज करोगे ना तो आपको फील होगा कि हाँ ब्राइटनेस में थोड़ी कमी है, थोड़ी और ज्यादा ब्राइटनेस होती तो इतनी बड़ी Display, 3K रेजोल्यूशन अच्छा है, कलर गैमेट अच्छा है, ब्राइटनेस का तड़का थोड़ा सा कम रह गया lenovo वालों से। वैसे इतनी बड़ी Display है तो प्रोटेक्शन के मामले में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 हमारे को हमें मिलता है, तो थोड़ा बहुत गिर विर जाएगा तो ऐसी कोई टूटने की दिक्कत आएगी नहीं। लेकिन अगर जोर से गिर गया तो भैया चाहे दिल हो या शीशा, कांच टूट जाता है। <laughs> और यहाँ पे Display के व्यूइंग एंगल्स वगैरह हमारे को बढ़िया मिलते हैं, एक्सट्रीमली टिल्ट वगैरह भी जैसे करके देखते हैं ना तो ऐसा कोई कलर शिफ्ट वगैरह नहीं है। और इसकी display TUV Rheinland flicker free certified भी है, साथ में TUV Rheinland full care display 3.0 का सर्टिफिकेशन भी है, जिसकी वजह से अगर आप Display को लंबे टाइम तक चलाओगे तो आपकी आंखों पे कोई ऐसा इंपैक्ट नहीं आएगा। और इसके Display से रिलेटेड एक सबसे बड़ा कॉन भाई 60 हर्ट्ज का पैनल आता है इसके अंदर, जो कि इतनी बड़ी Display को यूज करते हुए भाई चॉपी फील होता है। आप कोई वेबसाइट स्क्रॉल कर रहे हो, कोई सोशल मीडिया स्क्रॉल कर रहे हो, 60 हर्ट्ज वाली जो फीलिंग है ना भाई वो बहुत बुरी लगती है, क्योंकि हमारे पास सारे लैपटॉप सिस्टम इतने ज्यादा रिफ्रेश रेट वाले हैं, हमारे पास अपने फोन ज्यादा रिफ्रेश रेट वाले हैं, तो जब हम 60 हर्ट्ज चलाते हैं ना तो लगता है कि भैया ये क्या पकड़ा दिया हाथ में। हाँ वैसे कोई आईफोन यूजर हो उसको नहीं लगेगा भैया, क्योंकि 60 हर्ट्ज से ऊपर की नीड थोड़ी है जिंदगी में। 15 यूजर्स है कोई यहाँ पे?
गजब बेइज्जती।
और अब कर लेते हैं जरा तकनीकी बातें। इसके अंदर हमारे को मिलता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050, जो हमारा Octa-Core Processor है। 8 GB RAM हमारे को मिलती है इसके अंदर, L P D D R four X RAM है। मेरे हिसाब से L P D D R five होनी चाहिए थी, क्योंकि डायमेंसिटी 7050 L P D D R five को सपोर्ट करता है, चाहते हो डाल सकते थे। तीस हजार का tablet है। <laughs> और स्टोरेज भी यहाँ पे हमारे को U F S two point two ही मिलती है, 3.0, 3.1 का सपोर्ट है डायमेंसिटी 7050 में। स्टिल 2.2 ये भी मेरे को थोड़ा सही नहीं लगा जिस प्राइस का tablet है। Specifications वाइज ये थोड़ा और बेटर हो सकता था। एंड कनेक्टिविटी के मामले में Wi-Fi 6 and Bluetooth version 5.1 मिल जाता है। बाकी सेल्यूलर तो है ही नहीं, मैंने आपको बताया कोई सिम वगैरह नहीं लगता इसके अंदर, सिर्फ वाईफाई से चलेगा। और जब तकनीकी बातें चली रही हैं तो थोड़ी Performance देख लेते हैं। यहाँ पे बेंचमार्क हमने निकाले, अंतुतु बेंचमार्क हमारा निकल गया है फाइव लाख सेवन थाउजेंड के आसपास। गीकबेंच 6 के स्कोर्स आप अपने सामने देख सकते हो, जो कि ठीक ठाक निकाल के दे गया इसके सीपीयू के हिसाब से। और यहाँ पे हमने wild life extreme stress test भी चला के देखा था, स्टेबिलिटी हमारे को 99% के आसपास मिली, तो यानी कि जो इसका प्रोसेसर है काफी एफिशिएंटली काम कर गया, ऐसी कोई थ्रॉटलिंग वगैरह की दिक्कत आई नहीं। बाकी रियल लाइफ Performance की बात करते हैं तो मल्टीटास्किंग में मेरे को ऐसा जिसमें कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारी ऐप्स इसके अंदर साइड बाय साइड खोलनी हो, मल्टीपल विंडोज का सपोर्ट जैसे इसके अंदर मिलता है हमारे को, तो यहाँ पे हमने साइड बाय साइड बहुत सारी एप्लीकेशन ऑन स्क्रीन खोल के देखी कि भाई इतनी बड़ी Display कुछ तो फायदा हो इसका, तो यहाँ पे उसके अंदर भी ऐसा कोई यहाँ पे लैग वगैरह मेरे को महसूस नहीं हुआ। बाकी थोड़े बहुत लैग और स्टटर वगैरह मेरे को महसूस हुए, जैसे एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल करते टाइम या फिर थोड़ी कोई हैवी एप्लीकेशन वगैरह खोल ली, थोड़ी और ज्यादा मल्टीटास्किंग कर ली, तब जाके थोड़ा बहुत कहीं स्टटर वगैरह महसूस होता है, बट वो ऐसा कोई स्टे नहीं करता, वो थोड़ा बहुत हो गया तो फिर नॉर्मल चलने लग जाता है। तो डे टू डे टास्क की Performance में मेरे को ऐसा कोई दिक्कत आई नहीं इसके साथ। लेकिन भाई साहब असली Performance कैसे पता चलेगी? Gaming से। तो यहाँ पे स्टार्ट करें सबसे पहले बीजीएमआई से। यहाँ पे हमारे को ग्राफिक सेटिंग्स मिल जाएगी, स्मूथ पे भी खेल सकते हो, बैलेंस पे भी खेल सकते हो, एचडी और एचडीआर सब पे खेल सकते हो, लेकिन अल्ट्रा पे, अल्ट्रा पे हमारे को मिलता है 35 टू 40 एफपीएस, मतलब इतना स्मूथ गेम प्ले हमारे को नहीं मिलता। और ई स्पोर्ट्स गेम्स में मेरे हिसाब से एफपीएस ज्यादा मिलने चाहिए, तो स्मूथ पे एक्सट्रीम पे खेलेंगे, एक्सट्रीम मतलब 60 एफपीएस वाली Gaming. और यहाँ पे ऊपर सारे स्टैट्स आप देख सकते हो, यहाँ पे एफपीएस हमारे को 58, 59 एफपीएस के आसपास मिल रहे हैं। बाकी सीपीयू, जीपीयू, बैटरी वगैरह के स्टैट्स भी ऑन कर दिए थे। टेम्परेचर्स वगैरह आ रहे हैं, ज्यादा गर्म नहीं हो रहा हमारा tablet क्योंकि सर्दियां चल रही है ना यहाँ पे तब आगे, और ऐसा कोई टेम्परेचर्स भी ज्यादा नहीं है। और यहाँ पे थोड़ा सा बंदे बंदे मार के देख लेते हैं कितना फ्रेम ड्रॉप हमारे को मिलता है। हाँ भाई कौन था?
एक तो इतनी बड़ी स्क्रीन पे गेम खेलना, ऐसा लग रहा जैसे स्क्रीन पे कड़ी चावल खा रहे हो, मुट्ठे भर भर के। <laughs> सारे हंस दिए स्टूडियो में। अरे भैया, यहाँ यहाँ झगड़ा हो गया, झगड़ा हो गया। बंदा मार दूँगा, देख मैं जाते एकदम। पता नहीं लोग खेलते कैसे हैं, इतने बड़े tablet में पता यार हद होगी। मारी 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 मारी। भैया गोली लग गई। तो भाई एनिमी हमारे आसपास भी आई, तब भी हमारे F P S fifty eight fifty nine के आसपास ही रहे। मैं और नहीं खेलना चाहता क्योंकि मुझे पता है मैं मरने वाला हूँ। ये आया। ओ, मार दिया। <laughs> देख रहा भाई साहब पिरो प्लेयर है तुम्हारा भाई, बस बंद कर दो, फिर ज़्यादा पता लग जाएगा लोगों को कैसा खेलता हूँ मैं। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं कर्तव्य का बुलावा, यानी कि कॉल ऑफ़ ड्यूटी। यहाँ पे हमारे को ग्राफिक्स क्वालिटी में लो, मीडियम और हाई मिल जाएगा और फ्रेम रेट के अंदर हमारे को मिलता है मैक्स। जैसे मैक्स सेलेक्ट करते हैं तो ग्राफिक्स क्वालिटी लो हो जाती है, तो हमारे को भाई साहब मैक्सिमम एफपीएस पे खेलना है। वैसे भी सिक्सटी हर्ट्ज की Display है, क्या मैक्सिमम एफपीएस, तो पूरे एकदम स्टेबल सिक्सटी एफपीएस हमारे को इस गेम के अंदर मिलता है। और यहाँ पे हमने जंप लगा दिया भैया, यहाँ पे एफपीएस आ रहे हैं बढ़िया स्टेबल फिफ्टी नाइन पॉइंट नाइन, यानी कि sixty FPS. And yes, gaming के अंदर जायरोस्कोप बहुत मैटर करता है एंड इस tablet के अंदर अच्छा वाला जायरोस्कोप डाल रखा है, बढ़िया हिला हिला के शॉट्स लो। और यहाँ पर हम उतर चुके हैं, अब जरा थोड़ा एक आधा शॉर्ट what लेके देख लेते हैं, कुछ फ्रेम ड्रॉप वगैरह हमारे को यहाँ पे मिलता है नहीं मिलता एनिमी आने के बाद। ओ बंदा मेरे आसपास, ओ ये रहा, ये रहा, अरे गोली का बटन कहाँ है? अरे भैया ये किसके अकाउंट लॉगिन है इसमें? मेरी उंगलियों में लकवा मार गया। भाग भाग। देखा भाई साहब, ये हमारे ना टीममेट का अकाउंट है, ये ऐसा खेलता होगा ये। वाह, इसके हिसाब से तो पैरालिसिस बहुत जल्दी होगा इंसान को। तो यहाँ पे ओवरऑल गेम प्ले बढ़िया चल रहा है। यहाँ पे सीपीयू जीपीयू के टेम्परेचर्स वगैरह भी नॉर्मल है, बैटरी भी नॉर्मल है और एफपीएस हमारे को बढ़िया 60 स्टेबल मिल रहे हैं। और यहाँ पे लंबी Gaming करने के बाद हमारे tablet के जो टेम्परेचर थे नीचे से तो 29 30 डिग्रीज के आसपास थे, लेकिन जिस तरफ चिपसेट इसका होता ना वहां पे 37 38 डिग्रीज के आसपास तक चले गए थे, जो कि ज्यादा गर्म नहीं होते, अंडर 40 डिग्रीज है तो बेरेबल है। और अगर स्क्रीन की साइड से भी देखते हैं तो हमारे को ऑन स्क्रीन 30 डिग्रीज मिलता है नीचे से, लेकिन जहां पे चिपसेट है वहां पे भी वही 35 36 37 के आसपास का हिसाब किताब है। और इस टाइप के टैबलेट्स यूजुअली वो लोग लेते हैं भाई जिनको मूवीज वगैरह ज्यादा देखनी होती है, क्योंकि बड़ी स्क्रीन पे देखने में मजा आता है ना मूवीज वगैरह। तो यहाँ पे Display तो हमारे को बड़ी मिली जाती है, साथ में स्पीकर बहुत मैटर करते हैं। एंड भाई speakers one of the best part about this tablet, यहाँ पे स्पीकर तगड़े मिलते हैं, वन वन what के चार स्पीकर हमारे को मिलते हैं जो मैं आपको शुरू में दिखा भी रहा था। एंड जिसके स्पीकर्स की ट्यूनिंग है वो जेबीएल की तरफ से है, प्लस Dolby Atmos का भी सपोर्ट है, तो जो आपको साउंड प्रोसेसिंग है वो बहुत तगड़ी मिलेगी इसके स्पीकर से भी, या कोई डॉल्बी ऑडियो या Dolby Atmos वाली डिवाइस आप इससे कनेक्ट करके आउटपुट लोगे तो भाई ताबड़तोड़ मामला मिलता है। एंड जो स्पीकर्स हमारे को इसके लेफ्ट और राइट में मिलता है, उसमें जब हम मूवी देखते हैं, ओ भाई क्या स्टीरियो सेपरेशन, लेफ्ट और राइट पता लगता है क्योंकि दोनों तरफ स्पीकर है। और वो जो जेबीएल ट्यूनिंग के साथ जो वाइब है ना इसके स्पीकर की, अच्छे खासे लाउड क्रिस्प क्लियर ताबड़तोड़। एक सैंपल चला के दिखाता हूं आपको। भाई स्पीकर की लाउडनेस ऐसी है जैसे कोई लैपटॉप के स्पीकर बज रहा हो, मतलब लैपटॉप के स्पीकर से भी थोड़ा ऊपर का लेवल, बेस भी फील होती है थोड़ी थोड़ी। और जैसे कि Multimedia की बात चल रही है, वाइड वन एल वन का सपोर्ट यहाँ पे हमारे को मिलता है, तो मैक्सिमम रेजोल्यूशन पे सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर आप वीडियो चला पाओगे, चाहे नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजॉन प्राइम हो गया। नेटफ्लिक्स पे हमारे को कोई भी एचडीआर का सपोर्ट नहीं मिलता, बट येस एचडीआर।
का सपोर्ट है इसके अंदर, क्योंकि यूट्यूब पर मैं वीडियोस देख रहा था फोर के सिक्सटी एचडीआर वहाँ प्रॉपर दिखा रहा था। एंड टैबलेट्स में मेनली सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी काफी मैटर करता है। Android 13 out of the box हमारे को यहाँ पे मिलता है और lenovo का जेड UI यहाँ पे मिल जाएगा, जो हमारा यूजर इंटरफेस है। और प्रॉपर एक्सपीरियंस यहाँ पे हमारे को स्टॉक android वाला ही मिलता है, कोई ऐसा ब्लोटवेयर्स वगैरह नहीं है, कोई एक्स्ट्रा एप्लीकेशन इंस्टॉल होकर नहीं आती। नॉर्मल lenovo की एक दो एप्लीकेशन आती है, उसके अलावा कोई एक्स्ट्रा एप्लीकेशन वगैरह नहीं है इसके अंदर। और यहाँ पे गूगल का एंटरटेनमेंट स्पेस भी मिल जाता है। मेन स्क्रीन से राइट स्वाइप अगर हम करेंगे ना तो यहाँ पे पूरा पर्सनलाइज्ड कंटेंट हमारे को दिखा देगा। ऊपर जैसे सर्च का ऑप्शन है तो आप कंटेंट सर्च भी कर सकते हो। एंड पहले यहाँ पे हमारे को वॉच मिल जाएगा, आपके सारे ओटीटीज यहाँ पे शो कर जाएंगे, उसके अंदर कौन कौन सा कंटेंट आप कंज्यूम कर रहे हो उसके रेलेवेंट कंटेंट मिल जाएगा। जैसे टीवी वगैरह में होता है ना, वैसा इन्होंने tablet में दे दिया, जैसे गेम्स वगैरह भी हो गए, उसके अलावा कुछ रीडिंग वगैरह करनी हो तो ये मेरे को काफी सही लगा इसके अंदर। बाकी स्प्लिट स्क्रीन का फीचर हमारे को मिलता है, साथ में दो एप्लीकेशन आप खोल सकते हो और इतनी बड़ी Display पे मल्टीटास्किंग करने में मजा तो आता है। और यहाँ पे मल्टी Display मोड भी मिल जाता है, जैसे कोई भी आपको टैप एंड होल्ड करोगे और पहले वाला आइकन यहाँ पे दबाते हो तो आपकी ऐप यहाँ पे होवर करने लगती है और यहाँ पे हम दो ऐप्स को होवर कर सकते हैं और उसके अलावा अपना tablet भी यूज कर सकते हैं। मल्टीटास्किंग में काफी काम आता है, स्टूडेंट्स वगैरह के लिए, नोट टेकिंग वगैरह के लिए बहुत सही है। और जैसे आप tablet को वर्टिकली यूज कर रहे हो और कोई भी वर्टिकल ऐप है, जैसे इंस्टाग्राम हो गया, यहाँ पे वर्टिकली प्रॉपर चल रही है, यूजुअली tablet में हॉरिजॉन्टली चलती नहीं है। इसके अंदर इसकी सेटिंग्स में जाके हमारे को हॉरिजॉन्टल मोड मिल जाता है, तो आप हॉरिजॉन्टली भी ऐप को यूज कर पाओगे। पीछे हमारा वॉलपेपर आ जाता है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से आप यूज कर सकते हो। कोई भी ऐसी ऐप जो वर्टिकली ही चलती है उसको हॉरिजॉन्टली चलाने का मन है आपका, तो वहां पे फीचर काम आ जाता है। एंड एक फीचर इस tablet का मेरे को काफी सही लगा, एडवांस फीचर में जाके ना यहाँ पे पीसी मोड मिलता है। पीसी मोड को यहाँ पे ऑन कर देते हैं तो प्रॉपर डेस्कटॉप बन जाता है। जैसे सैमसंग का डेस्क मोड नहीं होता, प्रॉपर वैसी आइकन्स वगैरह बन जाते हैं। यहाँ पे नीचे रिसेंट ऐप्स वगैरह हमारे को मिल जाएगी। प्रॉपर पीसी वाला एक्सपीरियंस यहाँ पे मिलता है। अगर आप कीबोर्ड माउस वगैरह कनेक्ट कर लोगे ओटीजी के थ्रू तो एकदम बढ़िया लैपटॉप वाले मजे ले सकते हो। इसके साथ ही लैपटॉप वाली पावर तो नहीं है इसके अंदर, बट मजे तो दिलवाई देगा। एंड एक चीज जो tablet में भाई सबसे ज्यादा मैटर करती है, जो कि है टाइप सी से Display आउटपुट, क्योंकि जो ये टैबलेट्स वगैरह ना ये टीचर्स लोग बहुत लेते हैं, तो अगर उनको ऑनलाइन क्लासेस वगैरह लेनी हो, प्रोजेक्शन वगैरह करना हो, बड़ी Display से कनेक्ट करना हो, लाइव स्ट्रीम वगैरह करनी हो, इसकी मिररिंग करनी है टाइप सी के थ्रू, वो इसके अंदर सपोर्ट नहीं है। थर्टी थाउजेंड का tablet होते हुए भी ये मेरे को ड्रॉबैक लगा। Xiaomi Pad 6 हमने रिव्यू करा था, उसके अंदर Display आउटपुट था। और भाई इस tablet के अंदर हमारे को वाइब्रेशन यानी कि हैप्टिक फीडबैक नहीं मिलता। वैसे tablet वगैरह में कोई नीड भी नहीं होती और ये कॉलिंग वाला tablet भी नहीं है, बट स्टिल होता तो ज्यादा बेटर होता। एंड यहाँ पे Camera की बात करते हैं, फ्रंट Camera का सेंसर हमारे को 13 मेगापिक्सल का मिल जाता है और जिसका बैक Camera है वो हमारे को 8 मेगापिक्सल का मिल जाएगा। वीडियो रिकॉर्डिंग अगर आप करते हो तो फ्रंट से हमारे को 4K, 1080p, 720p सारे रेजोल्यूशन पे कर पाओगे, बट एट 30 FPS। और बैक Camera से हम 1080p और 720p पे ही रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 FPS पे। और ये कुछ इसके फोटोज के सैंपल है जो हमने लिए थे फ्रंट Camera से, बैक Camera से, इंडोर में, आउटडोर में, लो लाइट में, डे लाइट में। और टैबलेट्स के Camera से ज्यादा उम्मीद करने की कोई जरूरत नहीं है। जिन कामों के लिए बने होते हैं लाइक वीडियो कॉल्स हो गए, कुछ मीटिंग्स वगैरह हो गई, गूगल मीट्स में यूज कर लिए, उन सब कामों के हिसाब से इसका Camera बिल्कुल बढ़िया है। एंड Updates एंड सिक्योरिटी के मामले में दो साल के मेजर अपडेट मिलेंगे, लाइक android 15 तक हमारे को अपडेट मिल जाएंगे एंड चार साल के हमारे को सिक्योरिटी Updates इसके अंदर मिलेंगे। और lenovo के टैबलेट्स Updates के मामले में कैसे है मेरे को नहीं पता, क्योंकि हमारे स्टूडियो में हम lenovo का कोई tablet यूज नहीं करते। इनफैक्ट हम कोई भी tablet यूज नहीं करते, हमारे पास सारे पीसी हैं। तो तुम में से जो भी लोग lenovo का tablet यूज कर रहे हैं, कैसे सॉफ्टवेयर Updates वगैरह इसके अंदर मिलते हैं, कितने फ्रीक्वेंट है, मेरे को एक बार कमेंट करके बता देना, मुझे पता चल जाएगा और, और व्यूअर्स को भी पता चल जाएगा। तो कमेंट में देख लेना जाके।
और भाई उसके बाद आ जाती है कलाकारी वाली पेंसिल, जो है हमारा lenovo का टैब पेन प्लस। और ये जो हमारा स्टाइलस है 4096 लेवल्स ऑफ प्रेशर सेंसिटिविटी के साथ आता है, यानी कि प्रेशर सेंसिटिविटी को सपोर्ट करता है। आप हल्का हल्का यूज करोगे तो पतली पतली लाइन आएगी, टाइट टाइट यूज करोगे तो मोटी मोटी लाइन आएगी। प्रेशर सेंसिटिविटी पहचान जाता है। और यहाँ पे टिल्ट डिटेक्शन इसको पता चल जाता है, टिल्ट करके आप यूज करोगे तो भी कोई ऐसी दिक्कत नहीं आएगी। और साथ में पाम रिजेक्शन को ये सपोर्ट करता है। इतनी बड़ी स्क्रीन पर आप स्टाइलस यूज करोगे तो आपका पाम आएगा, उसके ऊपर स्क्रीन अपने आप ना चले। इस स्टाइलस के साथ वो कोई दिक्कत नहीं आएगी, हाथ रख के आराम से यूज करो। और ये स्टाइलस हमारा टाइप सी पोर्ट के साथ आता है, टाइप सी के थ्रू आप इसको चार्ज कर सकते हो। एंड इस स्टाइलस को आप यूज कर सकते हो नोट्स वगैरह बनाने के लिए। अगर आपकी tablet की स्क्रीन ऑफ भी है ना, तो ऑफ स्क्रीन के ऊपर इसका बटन दबा के स्क्रीन के ऊपर टैप करोगे तो नोट्स की एप्लीकेशन खुल जाती है। उसके ऊपर आप instantly on the go notes वगैरह बना सकते हो। और कुछ भी गलती वगैरह हो जाए तो इसका बटन प्रेस करके इरेजर की तरह इरेज हो जाएगा। दूर से म्यूजिक प्ले पॉज करना हो उसकी स्टाइलस के थ्रू वो हम कर सकते हैं। प्रेजेंटेशन की स्लाइड्स को आगे पीछे करना हो वहां भी इसका बटन काम आ जाता है। बाकी कैमरा से फोटो वगैरह क्लिक करनी हो वहां पे भी इसका बटन काम आ जाएगा। एंड इसके अंदर हमारे को एक नीबो ऐप मिल जाती है जिसके अंदर हम नोट्स वगैरह बना सकते हैं इसकी स्टाइलस के थ्रू। एंड उसके अंदर काफी सारे फीचर्स हमारे को मिल जाते हैं जो स्टूडेंट्स या टीचर्स के काफी काम आ जाएंगे, वर्किंग प्रोफेशनल्स के काफी काम आ जाएंगे। और बाकी स्टाइलस के डिफरेंट डिफरेंट यूज केसेस होते हैं जो आपको पता ही होगा, जैसे अपना कलाकारी वगैरह करना, अपने कुछ रंग वगैरह भर लिए, डिजाइन वगैरह बना लिए, कभी कोई फोटो एडिटिंग वगैरह आप कर रहे हो उसके अंदर स्टाइलस काफी काम आ जाता है। एंड इसका जो स्टाइलस है वो काफी प्रिसाइजली काम करता है और लेटेंसी वगैरह में मेरे को ऐसा कोई दिक्कत नहीं हुई। तो भाई ये था मेरी तरफ से lenovo का Tab P12 का पूरा रिव्यू। एंड ये आपको अंडर थर्टी थाउजेंड मिल जाएगा। लाइक जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ उस दिन के प्राइस है, आगे पीछे कोई सेल हो उसमें कम मिल जाए या बाद में प्राइस कम हो जाए वो आपकी किस्मत है। एंड अगर अंडर थर्टी थाउजेंड आपको tablet चाहिए बड़ी Display वाला, तब आपके लिए ऑप्शन हो सकता है। उसके अलावा जहां जहां जो जो कमियां है वो मैंने आपको वीडियो में बताई दी। अगर आपको Display बड़ी नहीं चाहिए, छोटे Display में आपका काम चल जाएगा, तो xiaomi Pad 6 के लिए आप जा सकते हो। वो 26 टू 28,000 के आसपास आपको मिल जाता है। उसके अंदर सबसे पहली चीज हमारे को Display भले ही छोटी मिलेगी, लेकिन Display का रिफ्रेश रेट 144 हर्ट्ज का जो हमारे को चलाने में स्मूथ फील होता है। साथ में ब्राइटनेस भी हमारे को अच्छी मिलती है 550 निट्स की। उसके अलावा प्रोसेसर भी उसके अंदर बढ़िया मिलेगा, स्नैपड्रैगन 870, LPDDR5 RAM मिलती है, UFS 3.1 स्टोरेज मिलती है और टाइप सी के थ्रू Display आउटपुट भी मिलता है। बाकी xiaomi Pad 6 का रिव्यू है हमारे चैनल पे, अगर वो देखना तो वो देख लेना, इससे कितना बेटर है कितना बेकार है वो कंपैरिजन आप कर ही लोगे। एंड अगर अंडर थर्टी थाउजेंड में आपको apple का आईपैड चाहिए तो नाइन्थ जनरेशन आपको मिल जाएगा सिक्सटी फोर जीबी इंटरनल मेमोरी के साथ। और उसके बारे में ज्यादा बात करके फायदा नहीं है क्योंकि मैंने रिव्यू नहीं कर रखा, और जिसको apple लेना है उसको apple लेना है। तो अगर आपको apple ही लेना है तो आईपैड नाइन जनरेशन के लिए आप जा सकते हो जो अंडर थर्टी थाउजेंड चल रहा है आज की डेट में। तो बस यही था आज की वीडियो में। आपको कैसा लगा tablet मेरे को कमेंट करके बताना, और अगर आप यूज कर रहे हो इस tablet को तो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर देना, क्या अच्छा ही क्या बुराई हो सकता है मुझे ना पता लगी हो तो वो और ऑडियंस के लिए काम आ जाएगी, मेरे भी काम आ जाएगी। एंड अगर किसी और tablet का रिव्यू चाहते हो वो भी कमेंट करके बता सकते हो। पहली बार आए हो सब्सक्राइब करके जा सकते हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक मार देना, और हमारे लिए कोई सजेशन, कोई क्वेरी या फीडबैक हो तो वो कमेंट में जरूर लिख के जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।